माता मित्रो, अज्ज बड़े दिन होई गे ब्लॉग बनाए दे, में सोचेआ अज्ज ब्लॉग बनाया जाए। ब्लॉग केह् बनाना हा, ब्लॉग बनाने वास्तै कक्ख निं ऐ, इस्सै करियै असें परौंठे बनान लगे आं। जरा तुसें हुनै दस्सने वीडियो कि'यां बनांदे न परौंठे। अज्ज तुसें सखागे अस परौंठे बनाना। साढ़े कोल बड़े कारीगर न, इक इक सारें गी लाए दा, ते तुसें बी दिक्खना, में बी आपे बी बनाने न। जै माता दी, आई जाओ फिर। तो ये बन रहा है हमारा परांठों में डालने वाला मसाला आलूओं का। हम बनाएंगे आलू परांठा। ये देख लो, पहले इसको मैश करके अब इसको अच्छी तरह फ्राई करेंगे, फिर मैश करेंगे, फिर परांठों में पा देंगे। फिर अपनी शक्ल दिखाएं। तो भाइयों, ये है हमारा वीडियो एडिटर, वीडियो बनाने वाला। तो ये हो गया है मसाला तैयार परांठों का, और ये आ गया आटा।
और ये तैयारी हो रही है परांठा बनाने की। देख सकते हो आप, ये डाल दिए हमने आलू। हमें ज्ञान दे रहे थे कि परांठा कैसे बनाते हैं, हमने साथ में ही लगा लिया परांठे बनाने के लिए। अभी मात्र ड्यूटी से आए ही थे हमारे दिवाकर भैया जी। तो देख सकते हैं, इन्हें पराठा बनाने का अच्छा एक्सपीरियंस है। हम ज़रा इनका फेस दिखाएंगे। ये है हमारे दिवाकर भैया जो हमें सिखा रहे हैं आज परांठा बनाना, क्योंकि हमको नहीं आता था बनाना, तो हमने इनको ही लगा लिया है। अब देखते जाएं, ये है पंडित जी हमारे, आपका पंत भ्रा, बेलने का काम सौंपा गया है इनको। गोल गोल घुमाना है इसमें आलू भर के, तो ये बन रहा परांठा। देख सकते हो मेहनत अपने भाई की आप। और ये परांठे की गोलाई तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा घी लगाएंगे और ये देख सकते हो हमने सैंपल बना के रख दिए, एक परांठा तैयार भी हो गया है। हम थोड़ा इसको घी लगाते हैं और खाते हैं। ये हमारे रवि भैया हैं जो तैयार कर रहे हैं परांठा। इनको सौंपा है हमने परांठे को तैयार करने का काम। बाकी वालों की मेहनत चल रही है और हमारे दिवाकर भैया को हमने सारे परांठे बनवाएंगे इन्हीं से, क्योंकि इन्होंने दिया था हमें ज्ञान, इसीलिए हम लगा देंगे इनको ही काम। तो हल्की हल्की आग पे परांठा पकने दे। देख सकते हो दिवाकर भैया सिखा रहे हैं परांठा कैसे बनाते हैं। गलती से भी ये मेरे घर वालों ने वीडियो देख ली तो मेरे को घर में भी लगा देंगे परांठे बनाने के लिए। देख सकते हो किस तरह का परांठा पक रहा है। मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं कि किस किस को भाई आलू वाला परांठा बनाना आता है। जिसको आता है वो कमेंट ज़रूर करे और किस तरह का बनाता है ज़रूर बताएं। ये आ गया है हमारे परांठे तैयार होके, हम अब खाएंगे। ये है हमारे रिकी भैया जो दही की कटोरी ही सांभ के बैठे हैं। तो ये है हमारे सुशील भैया जिसने बाकी की वीडियो बनाई है।
भैया, आप बताएं, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, इसको खाने में कैसा टेस्ट है?
रिकी होर दसो, पंडित दसो।
कैसा बना भैया?
चलने, चलने का।
भैया आप बताइए कैसा है? ये इनको तो पता ही नहीं है खाने का।
जबरदस्त।
जबरदस्त है। तो वेलकम।
स्वादिष्ट।
ये हमारे शेफ थे, दिवाकर जी, और ये हमारे कारीगर जो बना रहे हैं, अभी भी बन रहा है परांठा, देख सकते हो।
लगाने वाले।
तेल लगाने वाले परांठे को।
तो जैसे ही ये परांठा उतरेगा, उसके बाद हम भी खाना शुरू करेंगे। तो ये देखो गर्मा गर्म परांठा आ गया, थाली में रखेंगे और फिर हम भी खाना शुरू करेंगे। तो भैया, मेरा ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और किस किस ने ये आलू के परांठे बनाए हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। जय माता दी।
सपकरा सरकबर सबरकराय सर।